तो आज हम करेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मेरे इसमें मेरा जो कलर प्रेंट आउट था वो में इस प्लेस हो गया तो आज हम इसमें यह जो एक लाइटिंग सी दिया लाइट शेड दिया वोपर पहले वोट में आज हम वो सारा करेंगे यह जो लाइट शेड आपको दिख रहा है तो इसके लिए मैंने अपने पैलेट में कलर अल्रेडी निकाल ली है इसमें मैंने निकाला हुए बर्ड्स है ना ठीक है और वाइट जो अभी हम यूज करेंगे लाइट करने के लिए उसके तो सबसे पहले हम यह जो कलर है यह करेंगे जो वुड के उपर वुड के उपर यह जो लाइट पीच पीच पे शेड दियो हुए ना यह करेंगे हम आज और इसमें कौन से दो कलर्स यूज कीए है इसमें जो दो कलर्स यूज कीए है वो है बर्ट वाइट में बिल्कुल हल लूँगी अलग से और इसमें बिल्कुल थोड़ा सा बॉर्ट से आना अगर हमें जुरूरत होई तो हम बात में मिक्स करेंगे थोड़ा सावर यह रिखिए ठीक है यह मैंने वाइट और बॉर्ट से आना मिलाकर करके यह लाइट शेट बना लिए इसी कलर से अब मैं यहां पर शेटिंग दूगी और हमने क्या करना है बहुत ज्यादा कलर नहीं लेना है हमने अपने ब्रश को जो एक्स्टा कलर है उसको यहीं पर ही निकाल देना है ठीक है और उसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर हलकी हलकी हमने क्या रहा है, शेडिंग देनी है, थोड़ा सा ज्यादा लाइट है, मैं थोड़ा और ब्राउन मिक्स करूंगी इसमैं, योकि नीच्चे वाला हमने थोड़ा ज्यादा ब्राइट रखा है न, थोड़ा सा कलर और मिक्स करके अब इसको हम शेटिंग देने लिए एक्स्ट्रा जो है मैं उसको थोड़ा जो पहले लाइट हो गया था उसको थोड़ा सा बगर रही हूं ताकि एक नैच्ट्रल लुक देने के लिए कि बिलकुल लाइट हैंड से मैंने कलॉथ के साथ या गी है उसको कलर को हलका हलका रिवोव किया है मैं इसके लिए थोड़ा सा ब्रॉल बाल ब्रश घृट कर लेते हैं जहां जहां पर भी है देखके हम उसको थोड़ा थोड़ा थोड़ी शेरिंग गर लिए एक्स्ट्रा जो है उसको हमने रिमूव कर दे लिए यह मेरा जो कलर है ना यह थोड़ा थिन है मैंने थोड़ा ब्राउन और मिक्स किया कि मुझे यह लाइट नज़र आ रहा है लाइट लग रहा थोड़ा थोड़ा थे इस तरह से दिलकुल हमने यह जो इसका यह इफेक्ट है ना बुड का यह इस तरह से आप कहीं कहीं पर अपनी मर्जी से थोड़ा सा एफेक्ट इसी तरह से इस साइड पर भी ठीक है इस साइड पर भी है ब्रश में आपने एक तरह से इस तरह से ब्रश को क्यों यूज करीं ताकि हमारा यह जो बीच में हमने जो टेक्स्च्चर दिया है इसका वो खराब ना हो हमारा इस तरह से दिखर आपको इस तरह से जहां आप देना चाहते हो हलका हलकी सी एक लाइटिंग है यह हमारी ठीक है एक तरह से एक लाइट का जैसे शेड़ पड़ रहे हैं इस तरह से यह ठीक इसी तरह से जो अंदर की बुड़ है उसमें थोड़ा सा इन्होंने येलो किया हुआ है या लेमन येलो लेरी हुए मैं ठीक है लेमन येलो के साथ इसी तरह से हम यहाँ पर कलर बिल्कुल लाइट लेना है हमने अल्मोस्ट हमने ड्राइब रश टिकनीक करनी ही है आई होप क्लियर हो रही होगी कलरिंग ठीक है हलका सा मैंने येलो में ये ब्राउन मिक्स किया है हलका सा बिल्कुल येलो में ब्राउन ये बिल्कुल कॉर्मेर्स पर हमने थोड़ा सा ब्राइट वाला येलो दिन है अभी लीव्स के उपर हमने कलर करना है तो कोई टैंशन की बाद नहीं है ठीक है इसी तरह से हम इस साइट भी करेंगे मैंने जोड़ा सेट करते हैं यहाँ पर यहां पर ठीक है इसी तरह से हम ये वली जो साइट है इस पर भी हम करेंगे ठीक है हलका सा लेमन येलो एक्स्ट्रा को वहीं पर हमने रिमोव कर देना है ठीक है इसी तरह से यहां पर जो आप टेक्स्चर दोगे थोड़ा सा डीप दे देना मेरा वला यह जो टेक्स्चर है यह थोड़ा डीप नहीं है जो तो इसलिए क्या हो रहा हो बीच में मिक्स हो गया अब फल का सा उपर से क्लॉथ से इसको क्लीन कर देना ठीक है इसी तरह से हमने यह पूरे को कवर करना है यहां पर इसी येलो वले कलर से लेमन येलो ठीक है यह जो हमारी विंडो है इस पर हमने किया है ठीक इसी तरह से यहां पर भी तो यह जो लेमन येलो शेड है इसको हमने कि मैं फिंगर से थोड़ी सी मिक्सिंग कर रही हूं इसको हमने देखो लेमन येलो को हमने सारी तरफ लगाने ठीक यह दिखिए इस साइड पर भी हम थोड़ा सा दुबारा से देंगे आई होप आप हो दीख रहा है कि स्वारी मैंने कर्टिन के उपर लगा दिया जहां पर आप यह थोड़ा लाइट शेड दे रहा हूं थाट मेंस लाइट ठीक है थोड़ी सी हमने लाइट दिखाईए चल आपको क्लियर होगा होगा यह आपको ठीक अब हम क्या करेंगे अब हम थोड़ा सा मैं ब्राउन देरा जो है यहां बीच बीच में मैं थोड़ा सा और दोंगी ठीक है यह जो ब्राउन का जो हमने पहले वाइट एंड ब्राउन को मिक्स करके बनाया था सेम वही मैं पैलेट में से ले रही हूं चीक है और उसको यहां नीचे भी हम थोड़ा सा यहां नीचे भी हम थोड़ा सा शेडिंग देंगे उसके किनारे पर यह लाइन हमारी नजर ना इसलिए मैं इसको फिंगर से हलका सा क्या करीं मिक्स करें ठीक है अगेन वही ब्राउन वाला लाइट ब्राउन जो हमने बनाया था इस साइड भी हम थोड़ा सा एक टेले कलर साथ की साथ सुखदा दे है तो आपने जो मिक्सिंग थोड़ी सी देनी है वो साथ की साथ ही देनी है ठीक है ठीक इसी तरह से यहां पर ठीक है ठीक है येक नची नची की साथ की यहां क्लियर हो गया होगा आपको अब हम क्या करेंगे लेमन येलो अब हम पहले अपने ये जो पीछे हमारे जो लीव्स का ये जो एरिया है हम इसको कवर करेंगे ठीक है अब यहां एक जेगा सेट करती कैमरा हम इसमें हमें कौन सा कलर चाहिए भूड़ असा हमें ब्लैक चाहिए और लाइट ग्रीन बनें ग्यक्ति लाइट ग्रीन कर्ण लिकाल भी हुआ और अपनी पेलेट ठीक रिक एठ टेम सोण 50 फ मिलाऊंगी घोदशा येलो में पास है ठीक है एक मिलेट प्रेंट इसमें चाहरा कलार खोलों थोड़ा टाइट होगया उसका कैप्चु है वो थोड़ा सा मैंने ब्लू कलर लिया है ठीक है मैंने हलका सा प्रशयन ब्लू में अपने लाइट ग्रीन में हलका सा मिक्स किया उसको एक डार्क शेड देने के लिए ठीक है प्रशयन ब्लू को मैंने लाइट ग्रीन में मिक्स किया है यह डाक शेट देने के लिए थोड़ा सा ठीक है अब हम क्या करेंगे एक में ब्रश क्लीन कर दूँ अब हम क्या करेंगे इसमें जो जगह है ब्लैक वाली उसमें हम अब हम क्या करेंगे इसमें कर में डाबिंग मोशन में गरीन करेंगे ठीक है डाबिंग मोशन में करेंगे कहीं ब्लैक चूटता है तो चूटने सब हachen न रहें जो और भाइत न रहें डाक ग्रीन भी ले रही हूँ, एक डबल शेर दिखाने के लिए, अपनी सकुछे से बीच वाल एरिया को जो है वो कौर करना है, लीव्स को हम अलग से दिखाने के लिए, इसमें हम थोड़ा सा लाइट ग्रीन करेंगे, लीव्स में, ठीक है, ये नीचे का जो बैक का एरिया है, इसमें हम डाक ग्रीन करेंगे, इस तरह से सारे इरिया को हम जो हमने ग्रीन बनाया था, कौन-कौन से कलर मिक्स की थे मैंने, मैंने उसमें कलर मिक्स किया था, लाइट ग्रीन, उसमें थोड़ा सा ब्लू, ठीक है, और एक मैं यूज़ कर रही हूं, बीच-बीच में डाक ग्रीन, ठीक है, इस तरह से हमने पूरे एरिया को जो है, इस तरह से कबर कर देने है, हमारे इस तरह से द Woo, यहीक होले पूरे, इस सी तरह से हम, दूसरी साइश भी करेंगे, यहीन बीच को नहीं करेंगे, जो बीच का इरिया है उसको हम ग्रीन करेंगे, यहीन में थोड़ा सा Michs कर सा रही हूं, नाहीत ग्रीन, तोड़ा सा मिक्स कर सॉतक है gathered a place, फिनिश हो गया, light green, उसमें थोड़ा सा मैं ले रही हूँ ये, पर्शिन ब्लू, ठीक है, थोड़ा सा पर्शिन ब्लू, इसको mix कर रही हूँ मैं, और इसमें थोड़ा सा yellow, इसको light करने के लिए, ठीक, अगेन, बीच बीच में हम ये वहला color करेंगे, और बीच पीच में dark green, ये थोड़ा सा color change हो गया, ब्लू जादा कर लिया, ब्लू देखो, थोड़ा सा color का mixing है, उसका बहुत ध्यान रखना है, थोड़ा सा blue dark होने से ये कौन सा shape बन गया है, पीकॉक shape है ना, अब उसको मैं ठीक करने के लिए क्या करूँगे उसमें, थोड़ा सा light green ऐट करूँगे, ये क्या दिखाया हूँ आपको समझ आ रही है, ये window में से दिखाया है कि बाहर, window के बाहर का see, I hope आप लोगों को clearly visible होगा, आज थोड़ा camera की setting ठीक नहीं हो रही, actually coloring इस तरह से अगर हम अपना जो भी चीज बना रहे हैं, इस तरह से खड़ा करके, इसको करें तो ज्यादा easy हो जाती है, और better भी है, तो इसके मैंने क्या किया कि आज इसको यहां रखा, आज इसको यहां रखा, आपने पूरा इसको cover करना है, और आपने पूरा ध्यान देना है, कहीं इधर उदर से नीचे से, क्योंकि लीव्स हमने कुछ उठे भी बनाई थी ना, तो वह लीव्स रहनी नी चाहिए, उसके नीचे white space नहीं रहना चाहिए, यह पूरा मैंने, कवर करते हैं, ठीक, अब लीव्स में हम क्या करेंगे, क्लॉथ चलूर अपने पास रखना है, अपने ब्रश को प्लीन करके क्लॉथ से पहुंच रहना है, क्योंकि ताकि यह ज्यादा वाटरी नहीं हो जाए जब हम ब्रश को यूज करेंगे, ठीक है, अब हम कौन सा यूज करेंगे, अब हम यूज करेंगे अपना light green और yellow, light green and yellow, लीव्स में, अगेन हम ब्रश को बहुत ज्यादा फिल नहीं करेंगे कलर से, ठीक है, मैंने ये कलर लिया ब्रश पे, एक्स्टा को यहाँ थोड़ा सा डैब कर दिया मैंने, और फिर हम इस लीव के उपर लगाए, इस तरह से, ताकि हमने जो एक टेक्स्चर दिया है लीव के उपर, वो हमारा टेक्स्चर नजर आए, इस तरह से, देखो, मैं बार-बार ब्रश में कलर नहीं ले रही, और जब लेती हूं तो उसमें से एक्स्टा, रिमूव, अभी मैं सिर्फ लाइट ग्रीन कर रही हूं, ठीक है, इसके उपर हम बाद में, येलो से शेडिंग देने, थोड़ी थोड़ी, ताकि हमारी लीव्स जो है वो अच्छे से नजर आए, कहीं कहीं पर हमारी लीव्स पर क्योंकि डाक ग्रीन हो गया, जहां पर आपका डाक ग्रीन हो गया ना, वहां पर आप लाइट ग्रीन में भी क्या करो, थोड़ा से येलो मिक्स कर दो, एक्स्टा को मैं रिमूओ कर दी, मैंने येलो लिया हलका सर, बिल्कुल लाइट सा लेके, उसको या तो आप वही पर दो तरीके हैं, या तो आप पैलेट पे बिल्कुल हलका सा लेके, और उसको वही पर ही आप थोड़ा सा डाब करके, या फिर आप किसी क्लॉथ के उपर एक्स्टा को डैब कर दो, थीक है, अब आपकी लीव्स जो है वो नजर आ रही है, पहले क्या हो गया था बीच में ही, मिक्स हो गया थी है न, अपड़ वी न, इस? जर बीच वाली लीव पर कलर रह गया, यह एक लीव यहां बच गी, उस पर में कलर कगी है, तो डाब को मैं रिमोव करके, येलो के साथ, धल की सुसकी, शेगी, ठीक है, क्लियर हो गया आप लोगों को, इसी तरह से हम इस साइट भी करेंगे, लाइट ग्रीन में, लाइट ग्रीन लिया है ये मैंने, इसमें मैंने ये येलो मिक्स किया, ठीक है, और उसको एक्स्ट्रा वही पर डाब करके, लीव में, ब्रशनी कलर ज्यादा है, तो देखो, बीच में फिल लो जाता है, है एप एप कली रवड़ को, झाल झाल यहां पर ओल्रीडी थोड़ा सा डाग दी हूँ अब उसके उपर यूइब्स के तुस्विए हूँ ठीक अब हम उसी तरह से क्या करेंगे खली लेमन येलो लेंगे जैसे पहले लिया लैमन येलो लिया ब्रश में एक्स्ट्रा को हमने वहीं पर कर दिया या हलके से पने कलॉद के उपर डाब करके अगें जैसे हमने इन लीव्स में दिया था वैसी हम इसमें भी एक लाइटिंग आप सबस्क्राइब आपको बनाते हुए इसमें कोई भी किसी भी तरह की कोई प्रॉपलम आती है तो प्लीज आप मुझे वाट्सेप पर मैसेज कर सकते हूँ मैंने वाट्सेप ग्रॉप का लिंक भी इसमें शेयर किया हुए या आप मुझे इस भी इसी नहीं वीडियो के नीचे मैसेज कर सकते हूँ इसके बाद हम बहुत सुंदर प्लांटर्स बनाएंगे इसके बाद हैंगे इसेज कर सकते हुए इसके बाद हैंगे यह दिखिए लिए लिए आपको और क्लियर भी आपको अब मैं क्या करूंगी हमारा ये बला कर्टन जो है और ये बांद लिया कर देंगे पीर us ने संहीं सबूद सब्सक्राइब कर दो इसमें इसमीनी तो हम नीचे चैका बद चलाजीं , फिर हम बात में करेंगे, ठीक है, तो वाइट के लिए मैं दूसरा ब्रश लूँगी, कि अभी अगर मैं बॉश करने जाऊंगी, तो टाइम बहुत वेस्ट ओपा, ठीक है, मैंने दूसरा ब्रश ली है, वाइट शेट यह मैंने पहले ही एक्टेलेक का वाइट कलर निकाल के रखा हुआ, इसको भी हमने ड्राइ ब्रश टेकनीक से ही लगाना है, ठीक है, ब्रश में लेना है, एक्स्ट्रा को वहीं पर आपने रिमूव कर देना है, और इसके उपर, यह जो हमारे साइट पर, मकडी के जालेव नहीं है, इनके उपर हमने बाइट कलर करना है, और मैं बिल्कुल लाइट हैंड यूज़ कर रही हूँ, ताकि हमारे जो हमने नीचे उसके डिजाइन दिया है, उसमें ब्लैक में ये वाइट ना जाए, कलर बिल्कुल भी ब्रश पे जादा नहीं होना चाहिए, हम सेकिंड कोट कर देंगे, लेकिन ड्राइ ब्रश टेकनीक ही जरूरत लगी तो कर देंगे, ना लगी तो नहीं करेंगे, क्लियर, इसी तरह से हम उपरवाले में भी, एक्स्टा देखे लिए, मैं पैलेट में ही इसको एक्स्टा को रिमोव कर लिए, इसको ड्राइ होने देंगे, अगर हमें लगा, तो हम एक कोट उपर से और दे देंगे, इसको बात में, ड्राइ होने के बात, ठीके, अब हमारे ये जो नीचे कर्टन्स हैं, ठीके, इसमें प्योर वाइट नहीं है, प्योर वाइट ये है बस, इसको हम कर देते हैं, उपर, प्योर वाइट हमारा सिर्फ ये है, जो नीचे वाले कर्टन्स हैं, उसमें प्योर वाइट कलर नहीं है, तो हम पहले, इस पर अच्छे से वाइट कलर लेना है, और आपने, और इस पर कलर कर देना है, हमने नीचे मल्शन किया था ना कले, कर देता है, ये नीचे मल्शन के लेंगि और वे किया वाला कर देता है, प्यूर वाले को अच्छे हैं, ये रजड़ाएट को इस अच्छे हैं, इस तन जा से वाइएएज। यह हलका सा येलो शेड आ रहा है यह हमारे नीचे वाले कट्टन में यह शेड है प्योर पई नहीं है आपने यह जगह भी ध्यान रखनी है यह नीचे और यहां से यह जो नजर आनी होगी यह अंदर से ठीक है क्योंकि अगर आप इसको वाल पर टांगते हो तो यह नीचे से नजर ना आए ख्रेंग तो करेंगे ना हम इसको आज के लिए मिर्खल इतना पहुत है यह कट्टन पे भी हम नीचे वाले पे भी इस पर भी यह नीचे का कट्टन है इस पर भी हम एक कोट वाइट का कर देते हैं आए जो हमने ब्लैख दिया था उसको हम कोशिश करेंगे कि उस ब्लैक मिना बाइट को रहें जो उठा हुआ है सिर्फ उस पर ही करेंगे जो अंदर का स्पेस है जहां हमने ब्लैक दिखाना है यह एक कोट में इसलिए कर रही हूं क्योंकि हम काफी वाइट कलर है करटन में तो ताकि कल हम एक कोट और इसके उपर से कर सके अरे गलिया चते हां तो यह सांदर को तो यह जब हम कर लिए कंपले कर देगे तो यह साफ हो जाएगगा तो आहिए अभी हम इसको इसती तरह से चोड़ लेगे चलिए बाकी का फिर हम बात में करेंगे ठीक है आज के लिए इतना बहुत है यह फ्रूट्स में भी यहां पर उपर उपर थोड़ा सा वाइट दूंगी मैं बीच में नहीं करूंगी बीच में से थोड़ा ब्लैक ही रहने देंगे दिख रहे आपको इस तरह से चिकल जहां जहां पर आपका फ्रूट वाइट दिख रहे ना वहां वहां पर कर देंगे बीच में वैसे बीच में येलो पॉपल ब्लू है सोरी ब्लू जहां पर वाइट दिखाए है मैंने उसके उपर वाइट कर दिये ताकि कल हम एक और कोट जब करेंगे तो ये अच्छे से हो जाएगा चलिए इतना क्लियर हो गया होगा आप सबको ठीक है अभी हम ये थोड़ा वैट था तो इस पर जो हमारा येलो है वह अच्छे से उभर के नहीं है ये ड्राइग हो जाएगा जब उसके बाद फिर जैसे हमने येलो की आज शेडिंग थोड़ा थोड़ा साइड पे दिया थ ठीक है चलिए ओके बाई एब्रीवन ये ड्राइ होने के बाद फिर नेक्स स्टेप हम करेंगे बाई